नमस्कार दोस्तों, Exam Sarathi यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको suchna sahayak Writ Petition के बारे में अपडेट दे रहे हैं। कई कैंडिडेट्स के सवाल है कि जो पिटीशन लगा रहे हैं उनका Typing Exam होगा कि नहीं होगा, क्या उन्हें वंचित कर दिया जाएगा। कुछ कैंडिडेट्स पूछ रहे हैं कि हम पिटीशन में शामिल हो रहे हैं, हमारे कट ऑफ से कम मार्क्स हैं, क्या हमें Typing Exam में शामिल किया जाएगा क्या? इसके अलावा स्टे ऑर्डर कब तक मिल जाएगा, रिट याचिका में हम कैसे अब जुड़ सकते हैं, नेक्स्ट पिटीशन कब लग रही है और सुनवाई नेक्स्ट कब होने जा रही है suchna sahayak के मामले में, सब कुछ आपको इस वीडियो में बताएंगे, तो वीडियो में बने रहिए। दोस्तों, सबसे पहले तो आपको बता दें कि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो ये सवाल कर रहे हैं कि हम पिटीशन में जुड़ तो जाएं, लेकिन क्या इस बेसिस पे हमारा Typing Exam तो नहीं रोक दिया जाएगा, क्योंकि हम क्वालिफाई हैं कट ऑफ से और टाइपिंग का हमें कॉल आया है। तो दोस्तों, आपका ये डाउट क्लियर कर देते हैं कि जो कैंडिडेट्स कट ऑफ क्वालिफाई है, जिनका टाइपिंग का कॉल आया है और वो पिटीशन में शामिल होते हैं, तो उनको बिल्कुल भी वंचित नहीं रखा जाएगा टाइपिंग से। उनके एडमिट कार्ड जारी होंगे और बाकायदा उनको Typing Exam देना भी अलाउ किया जाएगा। ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपका Typing Exam रोक दिया जाएगा। दूसरा ये कह रहे हैं कि क्या हमारा रिज़ल्ट रोक दिया जाएगा क्या? तो दोस्तों, ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपका रिज़ल्ट रोक दिया जाएगा। अभी खूब समय, एक महीने का समय आपका टाइपिंग का है, उसके बाद में भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने में बहुत टाइम लगेगा। जैसा बोर्ड ने बताया कि पिछली जो भर्तियों के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो रहे हैं उनमें भी उन्हें लगभग एक साल का समय लग जाएगा। तो उस हिसाब से आपके पास खूब समय है डीवी के लिए। और जो एक्सपर्ट कमेटी के ऑर्डर होने हैं या एक्सपर्ट कमेटी बननी है, जिस हिसाब से हमारी हियरिंग हो रही है, हमारे मामले में हर वीक दो दो सुनवाई हो रही है, उसको देखते हुए बहुत ही जल्द स्टे ऑर्डर आ जाएगा आपका फाइनल रिजल्ट पे, जिसमें किसी का भी रिजल्ट फाइनल रिजल्ट नहीं जारी किया जा सकेगा बिना इस केस के फाइनल वर्डिक्ट के। तो इसके लिए आपको चिंतित नहीं होना है। दूसरा ये है कि जो कैंडिडेट्स पिटीशन में शामिल हो रहे हैं उनका Typing Exam भी होगा, डीवी भी होगा और फाइनल रिजल्ट भी जारी किया जाएगा, रिवाइज रिजल्ट, उस पर कोई भी रोक नहीं लगेगी। अभी खूब समय है और जिस स्पीड से हम जा रहे हैं केस में, जल्द से जल्द एक्सपर्ट कमेटी बन जाएगी और क्वेश्चंस का रिव्यू होकर एक्सपर्ट कमेटी की रिपोर्ट भी आ जाएगी, कैंडिडेट्स का रिजल्ट भी रिवाइज हो जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से पहले पहले, ये आप मान के चलें। नेक्स्ट हियरिंग दोस्तों इसी अगले वीक में होने जा रही है। हमारी एक पिटीशन जो मनीष कुमार आचार्य एंड अदर्स के नाम से, दूसरी जो पिटीशन और फाइल हुई है देव नारायण एंड अदर्स की, उनकी भी जल्द ही अगले ही वीक में लिस्टिंग होके सुनवाई भी हो जाएगी। अब दोस्तों बात करते हैं कि जो कैंडिडेट्स कह रहे हैं कि हम कट ऑफ से कम मार्क्स पर हैं, क्या हमें टाइपिंग में शामिल किया जाएगा? तो दोस्तों आपको भी Typing Exam में शामिल किया जाएगा। जो भी पिटिशनर बने हैं और जिनके कट ऑफ से कम मार्क्स हैं, यानी जो टाइपिंग के लिए जिनका कॉल नहीं आया है अभी की लिस्ट में, उन सभी को Typing Exam के लिए बुलाया जाएगा। कोर्ट जो है वो सभी पिटिशनर्स को अलाउ करेगा Typing Exam देने के लिए। और जैसे ही कोर्ट के द्वारा एक्सपर्ट कमेटी बन जाएगी और फाइनल रिवाइज रिजल्ट आ जाएगा पिटिशनर्स का, तो उन्हें आगे की भर्ती प्रक्रिया यानी डीवी वगैरह में शामिल कर लिया जाएगा। दोस्तों अब बात करते हैं कि नेक्स्ट पिटीशन कब लग रही है। नेक्स्ट पिटीशन दोस्तों मंग-, मंडे के दिन ही यानी कल के दिन ही फाइल होने जा रही है, तो मंडे को स्क्रूटनी में भेज दी जाएगी। तो जो कैंडिडेट्स अभी तक पिटीशन में नहीं जुड़े हैं और जुड़ना चाहते हैं वो आज शाम आठ बजे तक अपने सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स जो है फॉर्म फिलअप करके भेज दें। फॉर्म कहाँ मिलेगा उसके लिए आपको नीचे व्हाट्सएप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ जा कर के आप आईए के बारे में इंक्वायरी करें, आपको एक फॉर्म मिल जाएगा। फॉर्म में आपको सारे क्वेश्चन नंबर फॉर्मेट में मॉडल पेपर के अनुसार भर के भेजने हैं, जो भी आपके अनुसार सही आंसर हो जिन क्वेश्चंस पर आप रिट लगाना चाहते हैं, और क्वेश्चंस वही होने चाहिए जिसकी लिस्ट हमने आपको बताई है, अदरवाइज आपको बता दी जाएगी। इनके अलावा कोई क्वेश्चंस होंगे, इन दस ग्यारह बारह क्वेश्चंस के अलावा कोई क्वेश्चंस है तो उनके प्रूफ आपको भेजने होंगे। प्रूफ अगर भेजते हो तो उन क्वेश्चंस को भी शामिल कर लिया जाएगा। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां जाकर के आप रिट में शामिल होने के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और कोई सवाल हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और व्हाट्सएप पे भी पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।